रिसेंटली यूपी के law मेकर राम दुलार गोंद अपना मेंबरशिप खो देते हैं हाउस से। सोनभद्रा कोर्ट ने 25 साल का जेल सेंटेंस पास किया उनके अगेंस्ट, क्योंकि उन्होंने 2014 में एक माइनर लड़की का रेप किया। एक और केस जहां law मेकर ही law ब्रेकर भी है। एनसीआरबी का रीसेंट 2021 का डेटा बताता है कि 1,49,404 केसेस में से 53,874 केसेस सिर्फ Pocso के हैं। 2021 में कुल 33,348 केसेस Pocso के सेक्शन 4 और 6 के तहत रजिस्टर हुए, जो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट और एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट से डील करता है। यूटीज में से दिल्ली बच्चों के अगेंस्ट क्राइम के मामले में शीर्ष पर है। बच्चों के विरुद्ध क्राइम 2020 में 28.9% से 2021 में अब 33.6% पर आ चुका है। अब डेटाज काफ़ी लेट रिलीज होते हैं तो I am sure 2023 का डेटा और शॉकिंग होगा। तो ऐसे सिचुएशन में मेरे ख्याल से Pocso की डिटेल्स जानकारी सबको होनी चाहिए और आज का वीडियो इसी पर है। ये वीडियो CLAT एस्पिरेंट्स के लिए भी काफ़ी ज़रूरी है, तो देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करें रीसेंट लीगल करंट अफेयर्स से अपडेटेड रहने के लिए। मैं हूं अन्वेषा और आप देख रहे हैं ASLC Institute का यूट्यूब चैनल लूसिड स्ट्रीमिंग। 2012 में POCSO Act को बनाया गया 18 साल से कम उम्र के बच्चों को सेक्सुअल हैरेसमेंट, सेक्सुअल असॉल्ट और चाइल्ड पोर्नोग्राफी के ऑफेंसेस से बचाने के लिए। Ministry of women and child development ने इसे पास किया था और अब पनिशमेंट्स को और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट बनाने के लिए सरकार ने POCSO Act रूल्स 2020 भी बनाया। बच्चे किसी भी देश का भविष्य होते हैं और अगर एक देश उन्हें ही प्रोटेक्ट करने में नाकाम रहे तो इससे शर्मनाक कुछ नहीं। और सेक्सुअल ऑफेंसेस एक इंसान की ज़िंदगी हमेशा के लिए बर्बाद कर सकता है। और Pocso हमारे देश का एकमात्र यूनिफॉर्म लेजिस्लेशन है जो पूरे देश के बच्चों पर लागू होता है। Pocso से पहले आईपीसी के सेक्शंस द्वारा ऑफेंसेस गवर्न होते थे, पर ना तो ये सफिशिएंट थे ना ही मेल चाइल्ड का कोई प्रोटेक्शन देते थे और इसलिए Pocso लाया गया।
Pocso एक कंप्लीट कोड है। इसमें the code of criminal procedure 1973, Indian penal code 1860, juvenile justice act और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 सभी के प्रोविजंस को इनकॉर्पोरेट किया गया है और टोटल 46 सेक्शंस हैं। चलिए अब Pocso के कुछ बेहतरीन फीचर्स को समझते हैं। पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट ये कि ये एक जेंडर न्यूट्रल law है जिसकी डिमांड अभी बाकी लॉज को भी बनाने की हो रही है। ये एक्ट मानता है कि लड़का और लड़की दोनों ही सेक्सुअल अब्यूज के विक्टिम हो सकते हैं। सभी बच्चों को ये एक्ट हक देता है कि उन्हें सेक्सुअल अब्यूज से प्रोटेक्शन मिलेगा। इस नाते ये काफ़ी अच्छा law है। दूसरा, Pocso के अंडर केसेस को रिपोर्ट करना अब काफ़ी आसान हो चुका है, क्योंकि ना सिर्फ इंडिविजुअल्स बल्कि विक्टिम्स के लिए इंस्टीट्यूशंस भी रिपोर्ट करवा सकते हैं। यहाँ तक कि नॉन रिपोर्टिंग को ही एक ऑफेंस बनाया गया है इस एक्ट के तहत। इससे काफ़ी डिफिकल्ट होता है बच्चों के अगेंस्ट हुए क्राइम को छुपाना। थर्ड, हर टर्म को स्पेसिफिकली डिफाइन किया गया है। अब तो चाइल्ड पोर्नोग्राफी को स्टोर करने को भी एक ऑफेंस डिक्लेयर कर दिया गया है। Pocso के तहत अलग-अलग ऑफेंसेस के अगेंस्ट पनिशमेंट तीन साल से लेकर लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक एक्सटेंड हो सकती है। इस एक्ट के सेक्शन 28 के तहत Pocso केसेस के लिए स्पेशल कोर्ट्स का प्रोविजन भी दिया हुआ है। इन स्पेशल कोर्ट्स के पास जुरिस्डिक्शन रहेगा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के सेक्शन 67 बी के तहत हुए ऑफेंसेस से डील करने का, जो हर तरीके के सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट के ट्रांसमिटिंग, पब्लिशिंग को क्रिमिनलाइज करता है जिसमें बच्चों को दिखाया जा रहा हो। और इन स्पेशल कोर्ट्स के पास सेशन कोर्ट्स के सभी पावर्स होते हैं। इस एक्ट के सेक्शन 42 ए में ये भी बताया गया है कि इस एक्ट के सभी प्रोविजंस अन्य एक्ट के प्रोविजंस को ओवरराइट करेगा, यानी कि डिसअलाउ करेगा। अब क्योंकि यहाँ बच्चों के साथ क्राइम हो रहा है, इसलिए उनके असिस्टेंस के लिए Pocso रूल्स में प्रोविजन दिया हुआ है एक सपोर्ट पर्सन का, जो उस बच्चे को पूरे इन्वेस्टिगेशन के दौरान असिस्ट करेंगे। यही सपोर्ट पर्सन बच्चे के बेस्ट इंटरेस्ट को इंश्योर करेगा, उसे इमोशनल, फिजिकल और मेंटल सपोर्ट करेगा, उसे मेडिकल केयर प्रोवाइड करेगा, काउंसलिंग और एजुकेशन भी इंश्योर करेगा। साथ में उस बच्चे के पेरेंट्स या गार्डियंस को भी केस के डेवलपमेंट और कोर्ट प्रोसीडिंग्स के बारे में बताएगा। एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं यहाँ ऐड करना चाहूँगी कि क्रिमिनल law अमेंडमेंट एक्ट 2018 के फर्दरेंस में डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम चालू किया है, जिसके ज़रिए 1023 fast track special courts setup हुए, जिनमें से 389 एक्सक्लूसिवली POCSO कोर्ट्स है। आशा है कि आपको इस वीडियो से एक्ट का एक कंप्लीट ओवरव्यू मिला होगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और देश के अवेयर नागरिक होने के नाते इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उन तक भी पूरी जानकारी पहुंचाएं। Thanks for watching.